मेरे पहाड में कई सालों से पलायन हो रहा है जो लोग सहरों को चले गए हैं वो तो ठीक लेकिन जो लोग गाओं में हैं वो ना तो अपने खेती कर पा रहे हैं और ना उनके पास दो वक्त की रोटी है जंगली जानवर इतने ज़्यादा हो गए है कि खेती छोड़ दी लोगों में खेती करना मुश्किल हो गया है क्योंकि जो करते हैं तो जंगली जानवर आ करके उसको खथम कर देते हैं दूसरी बात यह है कि यहाँ पर अब सब युव भर्ग जो है वो चला गया है अब बुड़े बुड़े लोग रह गया है गाउं में जिन सिक्ष बसका की कुछ भी काम नहीं है यहां पर आओ गवन का कोई भी सादन नहीं है और लोग जो है यहां पर चार पांच किलोमेटर में रोड से जो है दूराई है जो लोग यहां पर बिमार होते हैं उनकी जो है इस तरी बड़ी दाइने हो जाती है हम लोग जो है गाउं में इकठा होकर उनको जो है रोड तक पहुचाते हैं और वहां पर जो है जब में रोड पर चले जाते हैं तो कुछ न कुछ मिल जाता है किसी तरह से उसको जो है हास्पिटल ले जाते हैं मैं चाती हूँ कि मेरे गाउं में जंगली जानवर से बशने के लिए पुक्ता इंतिजाम हो उन्नत खेती की तकनीक हो रोजगार के साधन हो ताकि लोग पलाइन करने से बचें इंडिया अनहर्ड और वीडियो वॉलिंटेर के लिए तीरी से मैं लक्ष्वी नौटियाग